हेलो एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Adda247 Judiciary पर। मेरा नाम है दिव्यांशी चंद्रा और मैं आपके लिए यहाँ पर लेटेस्ट सेशन लेकर के आई हूँ, जो कि है आपको दिख ही रहा है यहाँ पर थंबनेल पर लिखा हुआ है कि उत्तराखंड सिविल कोड को एसेंट मिल गया है, प्रेसिडेंट का अप्रूवल मिल गया है, तो अब ये पूरी तरह से कानून बन चुका है, इसको एसेंट दे दिया गया है president of India Draupadi Murmu ji द्वारा। अब इस बात को याद करना चाहिए हमें कि 2022 में कमेटी बनाई गई थी पुष्कर सिंह धामी जी द्वारा, उनकी सरकार के द्वारा, उन्होंने ड्राफ्ट तैयार करा था UCC का। अब इस कमेटी में 5 मेंबर का पैनल था जिसमें रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट जज रंजना प्रकाश देसाई जी थी, जिन्होंने अपनी रिपोर्ट सबमिट करी थी चीफ मिनिस्टर को। अब 2 दिन हुए आफ्टर द स्टेट कैबिनेट ने अप्रूव करा फाइनल ड्राफ्ट, इस बिल को टेबल कर दिया गया उत्तराखंड असेंबली में 6 फरवरी को और अगले ही दिन 7 फरवरी को ये पास कर दिया गया। 28 फरवरी को ये बिल अप्रूव कर दिया गया स्टेट लेफ्टिनेंट गवर्नर के द्वारा और रिजर्व कर दिया गया प्रेसिडेंट के एसेंट के लिए। अब कुछ की एस्पेक्ट्स हैं इस लॉ के, जैसे कि मैंडेटरी रजिस्ट्रेशन होना चाहिए लिव इन रिलेशनशिप्स का, कंडीशंस होनी चाहिए फॉर अ कॉन्ट्रैक्ट मैरिज, हलाला पे बैन है, इद्दत पे बैन है, पॉलीगेमी पे भी बैन है, जी हाँ। और जो सिमिलर इनहेरिटेंस होता है, मतलब जो इनहेरिटेंस राइट्स है ना मेन के लिए, वो वुमेन के लिए भी होने चाहिए, सेम होने चाहिए दोनों के लिए। अब ये सिर्फ और सिर्फ उत्तराखंड पर अप्लाई नहीं करता है, बट ऑल्सो उत्तराखंड के जो निवासी हैं जो राज्य से बाहर कहीं रह रहे हैं उन पर भी लागू होता है। और ये जो इसका, इस एक्ट का जो एप्लीकेशन है उसमें शेड्यूल्ड ट्राइब्स को बस छोड़ा गया है, क्योंकि उनके अपने पर्सनल लॉज होते हैं जिससे वो गवर्न होते हैं। अगर उनको भी इंक्लूड कर लेते तो बहुत ही यहाँ पर, अ, प्रॉब्लमेटिक हो जाती चीज़ें हमारे लिए, है ना। अब फॉर एग्जाम्पल मैं थोड़ा सा यहाँ पर बताऊँ आपको, जो सबसे सिग्निफिकेंट चेंज हुआ है ना इस एक्ट में कि मैंडेटरी रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा लिव इन रिलेशनशिप्स का। अब क्योंकि इंडियन लॉ में ऐसा पहली बार हो रहा है, तो जो भी लोग लिव इन रिलेशनशिप्स में हैं, अगर वो उत्तराखंड के रेसिडेंट्स हैं तो उनको यहाँ पर रजिस्टर करवानी पड़ेगी अपने रिलेशनशिप एक रजिस्ट्रार साहब के सामने एक महीने के अंदर। जैसे ही वो रिलेशनशिप में जा रहे हैं उसके एक महीने के अंदर उनको करना पड़ेगा, और यदि वो ऐसा नहीं करते हैं तो उनको जेल सेंटेंस मिलेगा या फाइन मिलेगा, दोनों ही चीजें यहाँ पर मिल सकती हैं। बहुत ही जल्दी उम्मीद है कि स्टेट गवर्नमेंट यहाँ पर नोटिफिकेशन इशू करेगी कि कानून कब से इम्प्लीमेंट हो रहा है, राइट। लेकिन कुछ चीजें और हैं जो यहाँ पर मैं डिस्कस करना चाहूंगी कि जो UCC है आपका पास तो कर दिया गया है इसको, लेकिन ये बहुत सारी चीजों से डील करता है। कुछ चेंजेस हैं, जैसे कि हिंदू सक्सेशन में चेंजेस आए हैं, सिर्फ मुस्लिम्स के लिए नहीं है, ये सबके लिए। देखिए, जैसे हिंदू लॉ एक्नॉलेज करता है जॉइंट फैमिलीज के कॉन्सेप्ट को, डिलीनिएट करता है कि सेल्फ एक्वायर्ड एसेट्स अलग हैं, एंसेस्ट्रल पोजेशंस अलग हैं, को पार्सनरी एग्जिस्ट करती है, मेल और फीमेल लीनियल डिसेंडेंट्स होते हैं जो कि 3 जनरेशन तक चलते हैं। अब ये जो मेंबर्स होते हैं इनको जॉइंट फैमिली एस्टेट में एक स्टेक मिलता है, एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी में मिलता है, बाई बर्थ मिलता है। अब को पार्टनर के डिमाइस के केस में उनका जो पोर्शन होता है वो उनके एयर्स को मिलता है।
अब UCC की अगर बात करें तो UCC यहाँ पर इस प्रकार के डिफरेंशिएशन को जो कि एंसेस्ट्रल और सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी के बीच में है उसको अबॉलिश कर देता है। जो कोपार्सनरी राइट्स एस्टैब्लिश करे गए हैं ना हिंदू सक्सेशन एक्ट के अंडर, उसको UCC bill के बारे में कोई जिक्र नहीं है। मतलब सेम स्कीम होगी सक्सेशन के लिए, एंसेस्ट्रल के लिए भी और सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टीज के लिए भी। जो लिमिटेड प्रोटेक्शन यहाँ पर अफोर्ड करा जाता था कोपार्सनरी सिस्टम में, अब वो UCC में नहीं मिला करेगा। अब दूसरी चीज क्या हुई है, जो फादर पहले जो है फादर जो होते थे वो क्लास टू एयर होते थे, अब फादर का एलिवेशन कर दिया गया है, उनको क्लास वन एयर बना दिया गया, मतलब अबॉलिश कर दी गई है gender disparity in case of an intestate succession. Hindu law के अनुसार मान लीजिए अगर किसी का इंटेस्टेट सक्सेशन हो रहा है तो जो क्लास वन लीगल एयर्स होते थे तो वो एंटाइटल्ड होते थे कि वो प्रॉपर्टी इनहेरिट करेंगे, कंप्राइजिंग उनके चिल्ड्रन हो गए, विडो हो गई, मदर हो गई, बाकी लीनियल डिसेंडेंट्स हो गए डिजीज के। इसका मतलब है कि क्लास वन एयर्स में फादर नहीं होते थे और फादर आते थे आपके क्लास टू एयर्स में। अब जो एक्सप्लेनेशन ए है सेक्शन 49 ऑफ UCC का, उसने यहाँ पर चेंजेस लाए हैं इस एस्पेक्ट में और फादर को भी क्लास वन एयर्स में यहाँ पर इंक्लूड करा गया है। मतलब अब क्लास वन एयर्स में कौन कौन होगा, बच्चे होंगे, विडो होंगी, दोनों फादर एंड मदर होंगे, ठीक है। UCC वही same scheme of succession prescribe करता है irrespective of the gender of the intestate. अब मुस्लिम सक्सेशन में क्या चेंजेस आए हैं? अब मुस्लिम सक्सेशन में सबसे पहला चेंज ये है कि मुस्लिम्स यहाँ पर अपनी पूरी प्रॉपर्टी को बिक्वीत कर सकते हैं विल के जरिए, वसीयत के जरिए। पहले ऐसा नहीं था, है ना। As per section 18 of Mullah's principles of Mohammedan law, Muslims के पास ऑप्शन होता था कि वो अपनी प्रॉपर्टी का एक तिहाई हिस्सा बिक्वीत कर सकते हैं किसी व्यक्ति को अपने प्रेफरेंस के एक वसीयत के जरिए, ठीक है। बाकी जो रिमेनिंग पोर्शन होता था प्रॉपर्टी का, या फिर अगर मान लीजिए वसीयत नहीं होती थी तो उसको जो कुरान में और हदीस में तरीका दिया हुआ ना उसके अनुसार डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता था। ये प्रैक्टिस इंश्योर करती थी कि जो राइटफुल लीगल एयर्स है वो कंप्लीटली डिप्राइव ना हो जाए अपनी इनहेरिटेंस के। लेकिन सेक्शन 91 है UCC का जो प्रावधान बनाता है कि अगर कोई डिसीज्ड इंडिविजुअल है, कोई मुस्लिम डिसीज्ड है और वो वसीयत पीछे छोड़कर जाते हैं तो उन पर किसी प्रकार की बाध्यता नहीं है, कोई लिमिटेशन नहीं है कि वो अपनी प्रॉपर्टी का कितना हिस्सा किसको दे सकते हैं और किसको बिक्वीत कर सकते हैं। इसका मतलब वन थर्ड वाली जो लिमिट थी वो अब खत्म कर दी गई है, अब पूरी प्रॉपर्टी दी जा सकती है। और दूसरी चीज जो बहुत अच्छी हुई है कि डॉटर के इक्वल शेयर को रिकॉग्नाइज करा गया है। हाँ जी, करेंटली अंदर मुस्लिम लॉ क्या है कि क्लास वन एयर्स में मदर आती है, ग्रैंड मदर आती है, हस्बैंड आते हैं, वाइफ आते हैं, सन की डॉटर आती है, एक्सेट्रा। और कुरान यहाँ पर कुछ स्पेसिफिक शेयर के लिए बताता है, ठीक है। अब कुछ रूल्स इसमें है जो कि कहते हैं कि सिमिलरली प्लेस्ड फीमेल एयर उनको खाली आधा हिस्सा मिलेगा, she will get half the share of the similarly placed male heir. Male heir के अकॉर्डिंग आधा मिलेगा इनको। अब यहाँ पर जो रूल टू है सेक्शन 51 का UCC का, इस प्रकार की डिस्टिंक्शन को हटा देता है, प्रोवाइड करता है कि डॉटर का इक्वल शेयर होता है दैट ऑफ अ सन। इसका मतलब है now the son and the daughter would receive equal share in inheriting property. ये सारी चीजें हैं और बहुत अच्छी अच्छी चीजें यहाँ पर करी गई हैं। बहुत अच्छा लगता है देख करके, बहुत अच्छी चीजें यहाँ पर हो रही हैं। होपफुली बाकी प्रदेशों में भी ये आएगा और बहुत सारी चीजें इस पर आएँगी तो काफी अच्छा लगेगा देख करके। अभी के लिए मुझे लगता है कि उत्तराखंड का संपूर्ण विवरण हो चुका है, तो इस तरह के कंटेंट के साथ हमारे साथ बने रहें। इस तरह के कंटेंट के लिए Adda247 Judiciary के साथ बने रहिए। सारी चीजें हम आपके लिए लेकर के आया करेंगे, सबसे पहले, सबसे सटीक, सबसे अच्छे तरीके से। और अगले, इसका जो अगला पार्ट होगा वीडियो का, उसमें हम और भी चीजों को डिस्कस करेंगे, डाइवोर्स के लॉस को रिगार्डिंग और, और चीजों को रिगार्डिंग। इसको थोड़ा सा यहीं पर रोकते हैं। See you guys in the next session. Take care, bye bye, all the very best.